Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज की video में हम बनाएंगे earrings. तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ली है thin cardboard sheet and water drop shape के एंड सर्कल शेप के मैंने यहाँ पे स्टोन लिए हैं गोल्डन कलर के। तो आपकी, आपको जिससे बनाने हैं आप उसके हिसाब से ले सकते हैं। And guys thin cardboard sheet के ऊपर ग्लू लगाएंगे एंड ये वाटर ड्रॉप शेप का स्टोन इस पर मैं ग्लू कर दूंगी। फिर उसके चारों साइड मतलब इस तरह से ग्लू लगाना है उसके पूरे साइड में। फिर यहाँ पे ये स्टोन्स लगा रही हूँ मैं सर्कल वाले, तो ऐसे ही पूरे लगा देना है, कवर कर देना है ये वाटर ड्रॉप शेप वाले स्टोन्स को। तो पूरा कवर करने के बाद गाइस इसको ड्राई भी होने के लिए छोड़ देना है। फिर इसको फिनिशिंग के साथ में कट कर लेना है। ऐसे कट करना है कि थिन कार्डबोर्ड शीट दिखे ना और ये अच्छी तरह से कट भी जाए और ये हमारे स्टोन्स हटे भी ना। तो ऐसे ही इसको पूरा अच्छा फिनिशिंग के साथ कट करना है। तो गाइज़ मैंने इसको कट कर लिया है। फिर मैं यहाँ पे एक नीडल ले रही हूँ और उसकी हेल्प से मैं यहाँ पे इसमें होल, गाइज आप चाहें तो आप परकार या सेफ्टी पिन के हेल्प से भी इसमें होल कर सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने एक और थिन कार्डबोर्ड शीट ली है। फिर मैंने एक ये कैप ले लिया है, आप किसी भी बॉटल का कैप ले लीजिएगा इसको राउंड सर्कल बनाने के लिए। पर गाइज़ इसको कैप लेने का रीज़न ये है ताकि हमारे दोनों earrings के जो सर्कल होंगे, हाफ सर्कल, वो एक जैसा ही उनका शेप आए, एक जैसा ही उनका साइज़ आए। तो इसलिए यहाँ पे मैंने ये बॉटल का कैप का यूज़ किया है। फिर यहाँ पे मैंने इसमें स्टोन्स लगा दिए हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे मैं ग्लू लगा रही हूँ स्टोन्स के नीचे एंड यहाँ पे वाटर ड्रॉप शेप वाले स्टोन्स में लगाना स्टार्ट करूँगी। तो जिस तरह से मैं लगा रही हूँ गाइज आप देख सकते हैं, वैसे ही आपको भी लगाने हैं। तो ऐसे ही सभी लगा लेंगे। तो सारे स्टोन्स लगाने तो गाइज़ यहाँ पे मैंने ये सारे स्टोन्स इसे लगा दिए हैं। फिर इसको भी फिनिशिंग देके इसको अच्छी तरह से इसको भी कट कर लेंगे। एंड गाइज ऐसे ही कट करना है जैसे कि हमारे स्टोन हटे ना और ये अच्छी तरह फिनिशिंग से कट भी हो जाए। तो इसके बाद इसको कट करने के बाद इसमें भी दोनों साइड ऐसे होल करने हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। और ऐसे ही हमने ऊपर वाले में भी किया था। फिर उसके बाद मैंने चैन के पीसेस कट कर लिए। तो यहाँ मैंने थर्टीन पीस कट किए हैं, तेरह पीस। फिर उसके बाद मैं जंप रिंग की हेल्प से मैं इसमें होल में जो हमने होल किया था वहाँ जंप रिंग लगा रही हूँ एंड उसी में ही मैं ये चैन अटैच कर दूँगी और जंप रिंग को बंद कर दूँगी टाइटली। एंड गाइज इसके बाद ये जो चैन का दूसरा वाला पार्ट है उसको दूसरी साइड इसमें लगा देंगे। तो ऐसे लगाने के बाद गाइज यहाँ पे सेंटर वाला पीस लेंगे चैन का और उसमें भी जंपिंग लगाएंगे और जो हमने सबसे पहले ये बनाया था स्टोन से तो इसको ऊपर लगा देंगे और इस तरह से ये रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद गाइज इसमें पीछे ग्लू लगा रही हूँ मैं एंड इयररिंग स्टड इसमें मैं ग्लू कर दूँगी। फिर जो नीचे वाली थिन कार्डबोर्ड शीट दिख रही है तो उसमें भी मैं यहाँ पे स्टोन्स लगाऊंगी। एंड गाइज ऊपर वाले पार्ट में स्टोन्स इसलिए नहीं लगाए हैं क्योंकि वो तो हम उस इयररिंग को वेयर कर लेंगे तो इतना मालूम नहीं पड़ेगा, पर जो हमारे earrings है वो हमारे पहनने के बाद में घूमेगा तो ये बैक साइड भी इसकी दिखेगी थिन कार्डबोर्ड शीट की, तो इसलिए ये यहाँ पे लगाए हैं। एंड गाइज रबड़ स्टॉपर लगा देंगे। एंड गाइज ये हमारे ब्यूटीफुल एंड सिंपल से earrings बन के रेडी हो गए हैं। एंड गाइज ये पहनने के बाद बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट भी लगेंगे। और कैसे लगे आपको कमेंट करके बताना। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक भी कर देना और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए ये भी कमेंट करके बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।